हम बड़े बड़े शहर बसाकर सुकून के लिए गांव ढूंढते हैं, बड़े अजीब हैं हम लोग, हाथ में कुल्हाड़ी लिए छांव ढूंढते हैं। राम राम, जय श्री राम साथियों, मैं हूं सुदेश कुमार और तिरछी बात चैनल में आपका स्वागत है। साथियों, आज हम लेकर आए हैं प्रोग्राम पंचों का इंटरव्यू। और जैसा कि आपको विदित है, आपको मालूम है, पंचों का इंटरव्यू प्रोग्राम में हमारे साथ रहते हैं नए पंच और सरपंच, जिनसे हम चर्चा करते हैं विकास कार्यों के ऊपर और जिनसे हम जानते हैं उनके दिल का हाल, वो समाज की सेवा किस तरह से कर सकते हैं और क्या उनका उद्देश्य है, किस तरह से वो समाज को संबोधित कर सकते हैं। तो आज हमारे साथ पंचों का इंटरव्यू प्रोग्राम में हैं अजीत भाई, जो कि गांव सौंध में सरपंच पद के उम्मीदवार हैं, जो कि अब की बार समाज की सेवा करना चाहते हैं, सरपंच पद के लिए खड़ा होना चाहते हैं और आप लोगों की सेवा करना चाहते हैं। जो माना पट्टी थोक में से हैं, जिनके पिताजी का नाम है श्री इंदर जी और माना पट्टी में से हैं एटम सरपंच के घर के पास से, यानी कि सीधा कहा जाए तो कहा जाए तो मेरे ताऊ जी के लड़के हैं। तो इनसे हम चर्चा करेंगे। हमारे साथ हैं अजीत मास्टर जी और कुछ सवाल जवाबों के माध्यम से हम जानेंगे कि ये समाज के लिए क्या-क्या कर सकते हैं और क्या-क्या इनकी प्लानिंग है समाज के लिए काम करने की। और मैं आपको फिर से बता देता हूं, ये सरपंच पद के उम्मीदवार हैं गांव सौंध से, जो कि समाज में उतरना चाहते हैं, लोगों की सेवा करने के लिए, समाज की सेवा करने के लिए आप लोगों के बीच में आना चाहते हैं। और साथियों, प्रोग्राम स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं कि मेरा एक और चैनल है नॉलेज नेट कंप्यूटर साइंस। जो भी बच्चे यूजीसी नेट की तैयारी कर रहे हैं कंप्यूटर साइंस सब्जेक्ट से, वो मेरे उस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। वहाँ पे आपको बहुत ही अच्छे अच्छे वीडियोस मिल जाएंगे। दूसरी बात, कोई भी बच्चा एचएसएससी और REET exam, clerk, Haryana clerk और भी बहुत सारे जो कॉम्पिटेटिव एग्ज़ाम हैं उनके ऊपर तैयारी करना चाहते हैं तो हमारे चैनल पर जा सकते हैं। वहाँ पे आपको बहुत ही अच्छे अच्छे वीडियोस आपको वहाँ पे मिल जाएंगे। साथियों, जो भी बच्चे UGC NET exam computer science से देना चाहते हैं, सब्जेक्ट कंप्यूटर साइंस है, वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। मैंने वहाँ पे कंप्यूटर साइंस यानी कि यूजीसी नेट एग्जाम का पेपर वन की यूनिट भी कराई हुई है। पेपर वन की तीन चार यूनिट मैं ऑलरेडी करा चुका हूँ, जो कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के साथ हैं, मैंने सॉल्व करवाए हुए हैं। आप उस चैनल पर भी जा सकते हैं। अब हम प्रोग्राम स्टार्ट करते हैं। तो हमारे साथ हैं अजीत मास्टर जी, जो कि सवाल जवाब के माध्यम से हम ये प्रोग्राम स्टार्ट करते हैं। तो अजीत मास्टर जी, अजीत भाई, अजीत मास्टर जी ये हैं, ये हमारे अजीत भाई हैं।
नमस्कार जी। नमस्कार जी, मेरे सभी ग्रामवासियों को, मेरे पिता तुल्य बुजुर्गों को, नौजवान साथियों को एवं सीता और सावित्री के समान मेरी मातृशक्ति को मेरी हाथ जोड़कर राम राम जी।
और हमारे साथ अजीत मास्टर जी भी हैं। मैं आपको थोड़ा सा बता देना चाहता हूँ, थोड़ा बहुत कॉन्ट्राडिक्शन हो सकता है आ, नाम लेने में, क्योंकि दोनों के नाम अजीत हैं। तो अजीत मास्टर जी भी हमारे साथ हैं।
एक ही नारा, एक ही नाम, जय श्री राम, जय श्री राम।
और साथियों, मेरी तरफ से भी हाथ जोड़कर तहे दिल से राम राम।
तो अजीत मास्टर, अजीत भाई, सबसे पहला प्रश्न मेरा आपसे यही है कि आप राजनीति में क्यों आना चाहते हो, जो कि मेरा मैंडेटरी क्वेश्चन होता है, सबसे पूछता हूं मैं इस प्रश्न को। तो आप भी बताएं कि आप राजनीति में क्यों आना चाहते हैं।
देखो जी, मुझे केवल समाज की सेवा करने का उद्देश्य है और मैं समाज की सेवा करने के लिए ही राजनीति में उतरने का मन बनाया है।
अच्छा, तो समाज की सेवा करने के लिए आप आना चाहते हो राजनीति के अंदर, बहुत ही अच्छी बात है।
जी।
अगर राजनीति समाज सेवा है तो उसमें सैलरी और कमीशन क्यों? और जब सैलरी और कमीशन ही है राजनीति में तो समाज सेवा कहाँ भाई? इसके बारे में बताएं जरा।
देखो, मैं साफ कर देना चाहता हूँ कि मुझे सिर्फ और सिर्फ गांव में समाज सेवा करनी है, ना कि राजनीति।
अच्छा, अच्छा,
जो राजनीति में सरपंच में जो कमीशन बनता है वो कमीशन तो हम लेंगे ही नहीं।
हम्म,
ये मैं फिर से स्पष्ट कर देना चाहता हूँ कि जो भी कोई कमीशन मिलता है ग्रांट में वो कमीशन तो हम लेंगे ही नहीं। रही बात सैलरी की, तो सैलरी जो सरपंच की बनती है उसमें से सिर्फ हम मान सम्मान के लिए एक रुपये प्रति माह लेंगे और बाकी जो भी राशि बनेगी उसे हम विकास कार्यों में लगाएंगे। ये मैं आपसे वायदा करता हूँ।
तो आप मतलब कमीशन वगैरह कुछ नहीं लोगे, आप पूरी पूरी सरपंची आप ऐसे ही करोगे?
ना, ना। हाँ बिल्कुल, अपनी पूरे कार्यकाल में ना हम कमीशन लेंगे और ना हम कभी भी सैलरी लेंगे अपनी।
अच्छा जी, तो ये तो बहुत अच्छे नेक विचार हैं आपके, बहुत ही बढ़िया साथियों। ऐसा शायद कोई सरपंच हुआ भी नहीं होगा जो अपनी सैलरी और कमीशन को ना ले और समाज हित में प्रयास करे। तो ये तो वही बात हुई कि सुना है आज समंदर को बड़ा उफान आया है, उधर ही ले चलो कश्ती जहां तूफान आया है। ये तो बहुत ही अच्छी बात है कि समाज सेवा के लिए आज के नौजवान भाइयों में इतना एक क्रेज़ है और यही चाहते हैं सभी लोग और यही चाहता है समाज हमारा कि नए युवा उभर कर सामने आएँ और अपने जितना भी हो सकता है अपनी तरफ से समाज की सेवा की जाए। तो अजीत भाई यहाँ पे कोई भी ना पैसा लेने वाले हैं, ना कोई कमीशन लेने वाले हैं, ना कोई सैलरी लेने वाले हैं। ये सिर्फ और सिर्फ तहे दिल से समाज की सेवा करने के लिए इस मैदान में उतरे हैं। अगला प्रश्न है अजीत भाई, आपने पोस्टर में लिखा है जुझारू, कर्मठ, शिक्षित, तो आप कितने शिक्षित हैं, इसके बारे में जनता को रूबरू कराएं।
देखिए, वैसे तो पढ़ाई मैंने प्लस टू तक की है, लेकिन मुझे पूरा विश्वास है कि मेरी पढ़ाई इतनी है कि मैं अपने गांव की भलाई, अपनी जनता की भलाई, अपने गांव की जो कमियां हैं उनके बारे में सोच सकता हूं, समझ सकता हूं और उन्हें पूरा करने का पूरा पूरा प्रयास मैं अपने अंदर से करने की कोशिश करूंगा। और अगर गांव बस्ती मुझे मौका देना चाहेगी और मुझे मौका देगी तो मैं उसके लिए तहे दिल से गांव की सेवा करने के लिए तैयार हूं और उतनी मेरी पढ़ाई है कि मैं गांव की सेवा कर सकूं।
बहुत ही अच्छी बात है। और साथियों, हमें ये नहीं सोचना चाहिए कि भाई ये क्वालिफिकेशन वो क्वालिफिकेशन, आपको पता ही होगा जिसके मन में समाज सेवा के गुण भरे हुए होते हैं वो समाज सेवा करके ही रहता है हर हाल में। वो कहते हैं कि हर आदमी में दस बीस आदमी होते हैं, जिसको भी देखना हो तो कोई तो कई बार बार देखो, यानी कि हर आदमी में दस बीस आदमी होते हैं, जिसको भी देखना है कई बार बार देखना चाहिए आदमी को। तो सीधा सा मतलब यहाँ पे यही है कि समाज सेवा करने के लिए अंदर में एक हुनर होना चाहिए, इंसान के अंदर गुण होने चाहिए समाज सेवा के। अगला प्रश्न है अजीत भाई, लोगों का कहना है कि आप तो एटम के आदमी हो, क्या एटम सरपंच ने आपको खड़ा किया है? ये एक अहम मुद्दा है, अहम प्रश्न है, तो इसके बारे में थोड़ा सा बताएं।
गलत हैं वो लोग। वो लोग, मैं भाई साहब आपको बता देना चाहता हूँ कि जो लोग कहते हैं कि ये एटम का आदमी है या ये जेलदार का आदमी है, वो लोग बिल्कुल गलत हैं, क्योंकि किसी का भी कोई आदमी नहीं होता है। गांव में सभी लोग इंडिपेंडेंस हैं, मैं भी इंडिपेंडेंस हूँ, और हमारा किसी भी कैंडिडेट से कोई आपसी द्वेष भाव, बैर भाव नहीं है। जिस पर हमारा थोड़ा घर एटम सरपंच के पास पड़ता है, लेकिन हमारे और किसी भी कैंडिडेट से भी तो कोई गिलानी नहीं है और सभी से हमारे मधुर संबंध हैं, इसलिए सवाल ही नहीं उठता है कि एटम का आदमी है। और रही बात एटम को खड़ा करने की, तो कोई किसी को खड़ा कर ही नहीं सकता है।
सही बात है।
एटम अपनी राजनीति कर रहा है, हमारे विचार में खुद समाज सेवा करने की आई है, खड़ा करने से कुछ नहीं होता है। अपने मन में हमने सोची कि अब की बार क्यों ना अगर गांव मौका दे तो हम समाज की सेवा करें, गांव की सेवा करें, और इसीलिए विचार आया है। तो ये कहना बिल्कुल गलत होगा कि एटम का आदमी है, एटम ने खड़ा किया है। और मैं स्पष्ट कर देना चाहता हूँ कि ना ही मुझे किसी कैंडिडेट ने खड़ा किया है और ना ही मेरे ऊपर कोई किसी का आदमी होने का टैग है।
पर अजीत भाई साहब, कुछ लोगों का कहना है कि आप सरपंचों की वोट काटने के लिए खड़े हुए हैं, उन लोगों से आप क्या कहना चाहोगे?
देखो जी, वोट कोई कैसे काट सकता है? सरपंचों की वोट नहीं काट सकता कोई भी, और मैं कैसे काट सकता हूँ? ये कहना बिल्कुल गलत होगा कि सरपंचों की वोट काटने के लिए वोट काम पे किसी की भी वोट अगर कोई डालने जाता है, सबका स्वतंत्र अधिकार है, वोट सबका अपने पास है, और वोट जो आदमी डालने जाएगा वो काम पे वोट डालेगा, जहाँ उसे विश्वास होगा कि यहाँ से काम होगा वहाँ वो वोट डालेगा। फिर मैं वोट कैसे काट सकता हूँ किसी की? मुझे वोट सिर्फ वही लोग करेंगे जिन्हें गांव का उत्थान करना होगा, गांव की प्रगति करनी होगी, गांव का विकास करना होगा, और गांव हित में सोचने वाले लोग मुझे वोट करेंगे। ना मैं किसी की वोट काट रहा हूँ, ना किसी के लिए वोट बना रहा हूँ।
अच्छा।
मैं तो हाथ जोड़कर सिर्फ एक अपील करना चाहता हूँ गांव के लोगों से कि एक बार मुझे मौका दे के देखो, अगर गांव का विकास ना हो तो मैं जीवन में मुंह नहीं दिखाऊंगा गांव।
अच्छा अच्छा, यानी कि विकास की तरफ आपका पूरा ध्यान है।
हाँ, सिर्फ और सिर्फ विकास करने के लिए हमने ये कदम उठाया है, क्योंकि हम जब जाते हैं दूसरे गांव में जाते हैं, वहाँ देखते हैं, बिडू की गांव जाके देखो, भनकपुर जाके देखो, औरंगाबाद जाके देखो, भीखू का नंगला जाके देखो, वहाँ विकास की रफ्तार है, विकास की रफ्तार पटरी पे है। और हमारे गांव जितना बड़ा गांव है, जितना बड़ा नाम है, उतने कम काम हैं। बाहर से भी कोई लोग आते हैं तो गांव की दयनीय स्थिति देखी जाती है नहीं है हमसे, इसलिए हमने विचार किया है कि हम भी एक बार कोशिश करके देखें गांव का विकास करने की, अगर गांव मौका दे तो।
दे तो बहुत ही अच्छी बात है।
और अजीत भाई, आप जैसे एटम सरपंच के साथ रहते थे शायद पहले, मतलब उनके समर्थन में रहते थे, तो कहीं ऐसा तो नहीं है, लोग ये भी जानना चाहते होंगे कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि राजनीति का रंग बड़ा अजीब होता है, वही दुश्मन बनता है जो सबसे करीब होता है, कहीं ऐसा तो नहीं है, ये कोई प्रश्न तो नहीं उठता है इस विषय में, आप बताएं।
जी नहीं, हमारी किसी से भी कोई आत्मगिलानी नहीं है, ना एटम सरपंच से है। एटम सरपंच के साथ हम रहे, कोई ना कोई किसी ना किसी के साथ रहता है। अगर आज भी जो भाई नहीं राज सरपंची पर नहीं खड़े हैं, वो आज भी किसी ना किसी के साथ रहेंगे। तो ऐसा कुछ नहीं है कि करीबी होने के नाते हमारा तो खुद का एक विचार है गांव की सेवा करने का। देखो, जब मौका गांव ने एटम को दिया, एटम सरपंच ने गांव की अपनी इच्छा से सेवा की, अपने तरीका से सेवा की। उसके बाद अरुण जेलदार जी को दिया, उसने अपने हिसाब से की। पिछली बार रामजीत को दिया, उसने अपने हिसाब से की। लेकिन हम चाहते हैं कि अपने हिसाब से कुछ गांव में नया करके दिखाएं, कुछ लोगों की सोच बदलें कि गांव में और भी विकास हो सकते हैं। इसलिए हमारी इच्छा है कि हम विकास करके दिखाएं।
सही बात,
हमें किसी से कोई गिलानी नहीं है, किसी से कोई द्वेष भाव नहीं है, और ऐसा नहीं है कि हम सिर्फ एक एटम के खिलाफ हैं, हम किसी के खिलाफ नहीं हैं, हम सिर्फ गांव की सेवा के लिए हैं, हाँ, जनता की सेवा हमें करने का पूरा मन है।
जनता की सेवा के लिए आप हैं,
इसकी बार अगर गांव मौका दे तो फिर वही बात।
बहुत ही अच्छी बात है। और जनता की सेवा करनी भी चाहिए, क्योंकि जनता सर्वोपरि होती है, जनता ही सबसे बड़ी होती है। जनता के सामने ना कोई नेता है, ना कोई पंच है, ना कोई सरपंच है। तो अगला प्रश्न पूछने से पहले अजीत मास्टर जी, आप कुछ प्रश्न पूछोगे?
हाँ, तो मेरा एक क्वेश्चन है गुरुजी कि आपने सरपंच पद ही क्यों चुना? कि गांव में मेंबर पद है, ब्लॉक मेंबर है और जिला पार्षद है, बहुत सारे पद हैं, लेकिन ज़्यादातर लोग पहुंचते हैं सरपंची की तरफ। क्या सरपंची में पैसा है इसलिए तो नहीं अग्रसर हो रहे इस तरफ?
जी मास्टर जी, मैं आपको पहले साफ बता देना चाहता हूँ कि मेंबर और ब्लॉक मेंबर ये सिर्फ पद जो होते हैं मेंबर होते हैं। जो मेंबर पद पर रहते हुए कोई भी विकास कार्य करने की सोच नहीं सकता है, क्योंकि वो खुद कुछ कर नहीं सकते हैं, वो सिर्फ कह सकते हैं सरपंच से। ऐसे ही ब्लॉक मेंबर वो भी सिर्फ कह सकता है अपने चेयरमैन से, लेकिन वो विकास कार्य करा नहीं सकते। लेकिन सरपंच अपने आप में एक इतनी पावर है जो जिस काम की ठान ले गांव के लिए वो काम करा सकता है। इसलिए मास्टर जी हमने सोचा कि एक बार सरपंच पद अगर गांव दे तो ही हम कुछ करके दिखाएं। मेंबर पद, ब्लॉक मेंबर पद, इसमें आदमी कुछ नहीं कर सकता है।
सही बात है, बहुत ही अच्छी बात अजीत भाई। यानी कि थोड़ा बड़ा करने के लिए बड़ा ही चुनना पड़ता है।
जी।
और ये बात मैं आपको बता देना चाहता हूँ साथियों कि समाज की सेवा, बहुत से लोग ये भी कह रहे होंगे कि समाज की सेवा तो वैसे भी की जा सकती है बिना किसी सरपंच पद के, बिना किसी राजनीतिक दल में आए हुए। तो मैं आपको थोड़ा सा बता देना चाहता हूँ कि हाँ, कोई भी इंसान कर सकता है बिना किसी राजनीतिक दल में शामिल हुए या सरपंच बने बिना, लेकिन जब वो समाज की सेवा करेगा तो उसके पास टूल्स नहीं होंगे, यानी कि मदद की सामग्री नहीं होगी। वो मदद करना भी चाहेगा बड़े दर्जे पर लोगों की तो वो कर नहीं पाएगा क्योंकि उसकी साठ गांठ नहीं होगी, उसकी पहचान नहीं होगी। लेकिन जब इंसान किसी पद पर नियुक्त हो जाता है या राजनीति में आ जाता है तो ऊपर से नीचे तक सब जानकार होते हैं राजनीति में, तो उसको टूल्स मिल जाते हैं लोगों की मदद करने का बहुत ज़्यादा मात्रा में, यानी कि लोगों की मदद वो अच्छे से कर पाता है अगर राजनीति में पैर रखता है तो। मदद वो वैसे भी कर सकता है, समाज की भलाई वैसे भी कर सकता है, लेकिन राजनीति में आने के बाद उसके पास बहुत सारे साधन हो जाते हैं समाज की भलाई करने के लिए, समाज का उत्थान करने के लिए। तो इसलिए मैं इसलिए राजनीति में आना कोई बुरा भी नहीं है अगर ईमानदारी से हर काम किया जाए तो। अगला प्रश्न है अजीत भाई, बहुत समय पहले आपके पिताजी इंदर जी, जो कि हमारे ताऊश्री हैं, वो भी ब्लॉक समिति पर खड़े हुए थे, वो जीत नहीं पाए थे, ऐसी क्या कमी रह गई थी उस समय, इसके विषय में थोड़ा सा बताएं।
देखिए, हार और जीत सिक्के के दो पहलू होते हैं, कभी हार होती है कभी जीत होती है।
हम्म, सही बात।
ऐसा नहीं है कि पिछली बार वोट नहीं निकले थे, काफ़ी वोट निकले थे, लेकिन पूरी प्रकार से आशीर्वाद नहीं मिल पाया था।
हम्म, हम्म,
वो ब्लॉक मेंबरी का इलेक्शन था, दस वार्ड से था, पूरे गांव से भी नहीं था, और उस दस, दस वार्ड में से हमें पूरी तरह से समर्थन नहीं मिल पाया था।
हम्म, हम्म,
वोट काफ़ी मिले थे, लेकिन इस बार वो कमी पूरी करने की हम कोशिश करेंगे। और हार जीत तो हार जीत तो होती रहती है, इसके बारे में कुछ नहीं कहेंगे। ऐसा कुछ नहीं है कमी रह गई थी, कमी कोई नहीं थी उस समय भी।
हम्म, हम्म। तो मतलब अब की बार आपको उम्मीद है कि अब की बार लोग आपका साथ देंगे?
देखो, अगर विकास चाहते हैं, जो सही आदमी होगा, जिसे गांव का विकास चाहना होगा, वो हमारा साथ देगा, क्योंकि हमारे पास पैसा नहीं होगा, किसी को खिलाने के लिए पैसा नहीं होगा, खुद खाने के लिए पैसा नहीं होगा, जो भी पैसा होगा सिर्फ विकास और विकास के लिए होगा।
हम्म। अच्छा, यानी कि सभी से मित्रता और सभी से एक अच्छा प्रेम संबंध पूर्व मतलब प्रेम पूर्वक संबंध है सभी सभी के साथ। और यही उम्मीद करते हैं अजीत भाई यहाँ पे कि इनको अब की बार एक मौका दिया जाए समाज सेवा करने का। पहले चूक हो गई थी, लेकिन अब की बार इनको एक मौका दिया जाए जिससे कि ये भी समाज में आकर अपना कर्तव्य निभा सकें। और साथियों, राजनीति में साम दाम दंड भेद सब अपनाया जाता है, ज़रूरत पड़े तो दुश्मन को भी दोस्त बनाया जाता है, एक ये कहावत भी है। लेकिन यहाँ पे ऐसी कोई बात आएगी नहीं, क्योंकि सभी मित्र हैं, सभी से अच्छे रिलेशन हैं अजीत भाई के, किसी से कोई बैर नहीं है, कोई दुश्मनी नहीं है। तो यहाँ पे यही उम्मीद करेंगे अजीत भाई कि उनको एक मौका और दिया जाए और अब की बार देखा जाए कि वो समाज सेवा किस हद तक कर पाते हैं और किस तरह से आप लोगों का नेतृत्व कर पाते हैं। अगला प्रश्न अजीत मास्टर जी पूछिए।
हाँ जी, गांव में अतिक्रमण बहुत ज़्यादा हो रहा है। आपने देखा होगा कि जो पंजूवारा गरारा है उसमें एक साथ में चार चार सवारी एक साथ में चली जाती थी और हमारे थोक में बावरा थोक में बताते हैं कि बहुत चौड़ा रास्ता था, लेकिन आज उन्हीं रास्तों में अगर मैं कोई सवारी ले जाऊं तो एक सवारी को ले जाने के लिए दूसरी सवारी को साइड में होना पड़ता है। तो अतिक्रमण से निपटने के लिए आप क्या कहना चाहोगे? गांव में बहुत ज़्यादा अतिक्रमण हो रहा है, इसके बारे में बताइए।
मास्टर जी, अतिक्रमण कब बढ़ा?
हाँ जी। हम्म।
अतिक्रमण जब बढ़ा तब भी गांव में कोई ना कोई सरपंच होगा। ऐसा नहीं है गांव में सरपंच नहीं था और अतिक्रमण बढ़ गया।
हम्म।
उन सरपंचों की जवाबदारी थी कि उनको हाथ जोड़कर मनाएं कि भैया ये रास्ते हैं, इन पे कब्जा मत जमाओ, इन्हें चलने के लिए खाली रहने दो।
हम्म।
लेकिन उन सरपंचों ने इस बात की गौर नहीं की और उस रास्तों में लोगों ने मकान भी बढ़ा लिए हों, तो उसके लिए हम तो जिम्मेदार हैं नहीं और ना ही हम किसी का बना हुआ मकान हटा सकते हैं। लेकिन अगर गांव हमें मौका देता है तो हमारे कार्यकाल में किसी भी रास्ते में गांव के में कोई अतिक्रमण नहीं बढ़ेगा। इस चीज़ का हम जिम्मेदारी लेते हैं और हम विश्वास दिलाना चाहते हैं आपको कि हमारी अगर कार्यकाल गांव मौका देता है और हमें कार्यकाल मिलता है तो उस कार्यकाल में एक इंच भी कोई भी रास्ते की सरकारी ज़मीन या किसी भाई की ज़मीन बिल्कुल नहीं दाबने दी जाए किसी को। ये हमारी विचारधारा है। लेकिन जो पिछली बार जो अतिक्रमण हो चुका है उसके बारे में हम कुछ नहीं कर सकते।
ठीक है।
बहुत ही अच्छी बात है, बहुत ही अच्छी बात है। और साथियों, मैं भी आपको बता देना चाहता हूँ, सबसे पहले तो अतिक्रमण करना गलत है, क्योंकि रास्ता जो होता है वो सबका होता है, उसमें से आप लोग भी निकलते हैं, पड़ोसी भी निकलता है। दूसरी बात, जो अतिक्रमण हुआ है उसमें थोड़ी सी गलती आपके पुराने सरपंचों की भी है, क्योंकि उनको ध्यान देना चाहिए था कि जो अतिक्रमण हो रहा है उसको ना होने दिया जाए।
वोट का लालच था गुरु जी, इसी किसी ने कही।
लेकिन वोट का लालच होता है, इसलिए लोग नहीं कहते हैं, लोग इस बात की तरफ ध्यान नहीं देते हैं।
और ये बनाए भी जब ही जाते हैं जब वोट का काम आता है। देखिए अब वोट पड़ने वाली हैं, अब रास्ते में बनाए जा रहे हैं, तो कोई कहने वाला नहीं है। पता है कि इलेक्शन आने वाला है तो वोटों की राजनीति है, नहीं वो देखते नहीं है कि क्या गलत है क्या सही है।
सही बात है।
सिर्फ मेन मुद्दा यही है अतिक्रमण का मेन, और एक यही है कि वोट की राजनीति।
और कुछ लोग ये भी कह रहे होंगे कि भाई अतिक्रमण जो है उसको हटाना चाहिए, लेकिन मैं आपको बता देना चाहता हूँ, जो घर होते हैं ये ज़िंदगी में एक आध बार बनाने का मौका मिलता है, ये सपनों के महल होते हैं, ये बार बार नहीं तोड़े जाते हैं। तो ये भी नहीं हो सकता कि एकदम से उसको हटा दिया जाए, ये भी थोड़ा सा गलत होता है यहाँ पे। लेकिन सीधी बात यही कहना चाहूँगा मैं आपसे कि अतिक्रमण को किया ही ना जाए। पंच सरपंचों को थोड़ी सी इस बात पे गौर करनी चाहिए कि अगर कोई अतिक्रमण करता है तो उसको पहले ही सूचित किया जाए कि भाई अतिक्रमण नहीं करना है, क्योंकि ये आपके निकलने का भी रास्ता है, आपके पड़ोसी के निकलने का भी रास्ता है। तो मेन बात यहाँ पे यही आती है कि अतिक्रमण ना किया जाए गांव के अंदर, क्योंकि रास्ते बहुत छोटे हो चुके हैं, निकलना भी मुश्किल हो चुका है। अगला प्रश्न है अजीत भाई, आपके पिताजी श्री इंदर जी, लोगों का कहना है, ये आरोप है आपके पिताजी के ऊपर, आपके पिताजी श्री इंदर जी वृंदावन में चनापुआ के मंदिर पर रहते थे, तो लोगों का कहना है वहाँ पर कुछ घपलेबाजी कर ली थी। इस विषय में आप क्या कहना चाहोगे? ये बहुत ही अहम मुद्दा है और इसके ऊपर मैं भी आपको बता देना चाहता हूँ, आरोप लगाना बहुत ही आसान होता है, लेकिन सच्चाई तक जाना भी इतना ही ज़रूरी होता है। पहले सच्चाई तक जाया जाए, उसके बाद आपको लगता है तो आरोप लगाया जाए। तो आप इस विषय में क्या कहना चाहोगे?
देखिए भाई साहब, ये आरोप बिल्कुल निराधार हैं। चनापुआ आश्रम पर घपलेबाजी होने की बात बिल्कुल आधारहीन है। चनापुआ आश्रम एक मंदिर समिति है, एक संस्था है, वो किसी एक का मंदिर नहीं है। उस संस्था पर इंचार्ज होना भी एक आम बात नहीं है। हमारे पिताजी उस संस्था पर इंचार्ज रहे पाँच साल और उन्होंने अपने कार्यकाल के दौरान वहाँ काम भी किए, बिल्डिंग बनवाई और गांव के लोगों को पता भी है कि वहाँ काम किए। जिस दिन इस्तीफा दिया उस दिन मंदिर समिति को इकट्ठा किया और कागजात के हिसाब से उन्हें पूरा हिसाब दिया और मंदिर समिति को कोई भी इस बात से लेना देना नहीं है कि घपलेबाजी हुई, ना ही मंदिर समिति ने कभी कोई आरोप लगाया। आज भी हम मंदिर पर आते हैं, जाते हैं, लेकिन कुछ असामाजिक तत्व थे जिन्होंने ये आरोप लगाए जो कि निराधार आरोप थे, उनका कोई आधार नहीं था। मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि ऐसे आरोप लगाने से पहले उसकी सच्चाई जानना बहुत ज़रूरी है। और सौंध गांव के वासियों को तो पता ही है कि हमने मंदिर में से कौन सी कोठी बनाई है, कौन सा बंगला बनाया है, कौन सी गाड़ी खरीदी है, कौन सी प्रॉपर्टी खरीदी है, कहीं प्लाट खरीदा, क्या किया हमने उसका। हम जैसे थे ऐसे हैं, अपने दो पैसे का रोजगार करते हैं और गांव में रहते हैं। लेकिन आरोप लगाने वाले की जीव को कोई रोक नहीं सकता है। सिर्फ हम सफाई दे सकते हैं कि उसमें ऐसा कुछ भी नहीं था जैसा आप कह रहे हो या किसी भाई ने जो प्रश्न किया है, ये बिल्कुल निराधार आरोप है।
जी बिल्कुल सही कह रहे हो अजीत भाई। और साथियों, ये वही बात होती है कि मतलब किसी आदमी को घेरना या फिर किसी के ऊपर झूठा ब्लेम लगाना, वो एक कहावत है कि सभी तो चोर हैं, अब किसका क्या हिसाब करें। सभी तो चोर हैं, अब किसका क्या हिसाब करें। जो छोटा चोर हो उसका ही इंतखाब करें। यानी कि थोड़ा सा मैं आपसे यह कहना चाहता हूं कि थोड़ा सा अपनी तरफ भी देखा जाए, जो आरोप लगाने वाले व्यक्ति हैं कि वो खुद कितने पानी में हैं और खुद किस परिस्थिति से गुजर रहे हैं। और मेरा कहने का बार-बार यही उद्देश्य है कि किसी दूसरे के बारे में बिना जाने कोई भी गलत आरोप नहीं लगाना चाहिए। इस विषय में थोड़ा सा मैं आपको ये बताना चाहता हूँ। और अगर आपको पता है, ठीक है, आपके पास सबूत है या फिर कोई भी चीज़ है तो खूब आरोप लगाइए, उसमें कोई रोकने वाला भी नहीं है। लेकिन जब कोई सबूत नहीं, कोई चीज़ नहीं, कुछ आधार नहीं, तो भी आप अगर आरोप लगाते हो तो आप गलत हो, आपकी सोच गलत है। अजीत मास्टर जी।
जिनकी रही भावना जैसी, हरि मूरत देखी तिन तैसी। गुरुजी, चोर ने हमेशा दूसरे आदमी भी चोर दिखे हैं और कहावत रामायण में भी लिख रही है और हमें भी हमें पता हो, सब पता हुआ है कि हम चोर हैं तो हमें सामने वालों भी चोर ही नजर आवे वो। तो ये कहावत है कि मैं किसी पर आरोप लगाऊं तो उससे पहले अपने गिरेबान में झांक कर देखूं कि मैं कितने पानी में हूं और मैं क्या कर्म कर रहा हूं, मैं समाज हित में कर रहा हूं। सम, एक तो समाज हित में काम करें और समाज हित को भी मतलब यू फायदा मिलना हो, यू पुरस्कार मिलना हो, तो यू अपने गिरेबान में झांक कर देखो कि आपने समाज के लिए कितने बड़े काम करे हैं और आप किस ओहदे तक हो।
ये
जब दूसरे पर आरोप लगाओ, आरोप मैं लगा दूंगा, हर का ही लगा सकूँ मैं, मेरी जीव रुक कहीं पे, लेकिन पहले वह तह तक जाना चाहिए। जब तक हम समुद्र में मतलब कुआं में नहीं उतरेंगे नीचे तक, पहले तक नहीं जाएंगे, हमें पता नहीं पड़ेगा कितना पानी है, हमें कितनी गहराई है, तो गहराई तक जाओ।
बिल्कुल, बहुत ही अच्छी बात कही है। पहले सारी चीज़ें जान लेनी चाहिए तब जाकर कोई आरोप लगाना चाहिए और कोई बात कहनी चाहिए। अगला प्रश्न है अजीत भाई, लोगों का कहना है कि अजीत भाई का वजूद हल्का है, यानी कि स्टैंडर्ड लो है सरपंची के लिए, तो आप उन भाइयों से क्या कहना चाहोगे?
वजूद हल्के का मतलब स्टैंडर्ड लो। स्टैंडर्ड लो किस आधार पर आकलन कर रहे हैं वो भाई कि स्टैंडर्ड लो किसे कहते हैं, स्टैंडर्ड का पता कहाँ से चलता है? आप ये बताओ पहले भाई साहब कि स्टैंडर्ड लो कहाँ से है। मोदी का उदाहरण ले लो, मोदी क्या थे, उनका स्टैंडर्ड भी बहुत लो था उन लोगों के नज़रिए से, लेकिन उनमें काम करने की तमन्ना कहाँ तक थी आज विश्व जानता है सारा। लाल बहादुर शास्त्री देखो, उनका स्टैंडर्ड कहाँ था, हाइट भी नहीं थी कोई। हमने भी सुना, आपने भी सुना है कि नदी तैर कर पार किया करते थे पढ़ने के समय में, लेकिन लाल बहादुर शास्त्री भी ईमानदारी के तौर पर आज भी सबसे अच्छे प्रधानमंत्री के रूप में जाने जाते हैं लाल बहादुर शास्त्री। और कितने उदाहरण दूं मैं आपको जिनका पहले स्टैंडर्ड लो समझा लोगों ने, लेकिन उन्होंने कुछ काम करके दिखाया। जब तक काम करके नहीं दिखाएंगे जब तक लोगों को नहीं पता चलेगा स्टैंडर्ड का। और अगर गांव बस्ती मौका देना चाहेगी तो हम उस स्टैंडर्ड को हाई करने में कसर नहीं छोड़ेंगे। लोग खुद कहेंगे कि हाँ स्टैंडर्ड है। जब काम में विकास देखेंगे, विकास की धारा बहेगी तो लोग अपने आप स्टैंडर्ड बताने लगेंगे। लेकिन अभी स्टैंडर्ड किस बेस पर बता सकते हैं ये मैं कह नहीं सकता हूँ, मुझे तो नहीं पता स्टैंडर्ड किस बेस पे है।
सही बात है,
और हमारे गांव के भूतपूर्व जो सरपंच हैं, एक दो सरपंच आप भी जानते हैं, उनका स्टैंडर्ड भी देख लीजिए, वे किस ओहदे के थे और किस लेवल पर हो गए। ये मतलब नहीं है कि किसी का मतलब यह कि आपने कहावत सुनी भी होगी कि हमें किसी को कम नहीं आंकना चाहिए, क्या पता कि इसकी गहराई कितनी है। तो मैं आप लोगों से बता देना चाहता हूँ, किसी का स्टैंडर्ड लो नहीं होता, सिर्फ ये आदमी की सोच होती है, छोटी और बड़ी।
सही बात,
एक गिलास है चाय का, वो आधा खाली है आधा भरा है। पॉजिटिव थिंकिंग वाले लोग सोचेंगे कि ये आधा भरा हुआ है, लेकिन नेगेटिव नकारात्मक सोच वाले सोचेंगे कि आधा खाली है। गिलास वही है, चाय वही है, लेकिन सोच अपनी अपनी।
हम्म, सही बात है, बहुत ही अच्छी बात है। और वो एक कहावत है कि सबके साथ अदल जो करे ऐसा इंतखाब कीजिए, सबके साथ अदल जो करे ऐसा इंतखाब कीजिए, समाज के जो काम आ सके उसको कामयाब कीजिए। यानी कि सीधा सा फॉर्मूला है, जो समाज के काम आ सकता है उसका सिलेक्शन करिए, उसका चुनाव करिए। स्टैंडर्ड लो, वजूद हल्का, ये तो फालतू की बातें हैं। तो अगला प्रश्न अजीत भाई मैं आपसे करना चाहता हूँ, अगर आप सरपंची का इलेक्शन जीत जाते हो तो सबसे पहला काम क्या करोगे गांव के लिए?
देखिए, अगर इलेक्शन जीत जाते हैं तो ये प्रश्न है आपका, तो जीत जाते हैं तो सबसे पहले जो हमारे दिमाग में विचारधारा है, ये जितने भी आवारा पशु घूम रहे हैं अधिकतर इनमें गौवंश हैं
सही बात।
और इन गौवंश को ठंड में बहुत ज़्यादा परेशानी भी होती है, लोगों को एक्सीडेंट का खतरा भी बना रहता है, ये खुले घूमते हैं, बच्चों को बुजुर्गों को रास्ते में चलने से भी परेशानी है और लोगों की फसल का भी नुकसान करते हैं। ये हमारा सबसे पहला कदम होगा कि पंचायत बनने के दस दिन के अंदर जितना भी गांव में गौवंश है उन सबको गौशाला पहुंचाया जाएगा। लोगों से हाथ जोड़कर विनती की जाएगी कि भाई कोई भी गौवंश को बाहर ना छोड़े खुले में, अपने घर सेवा करे, किसी पर नहीं बन पा रही है तो वो पाँच सौ ग्यारह सौ रुपये की पर्ची कटा के गौशाला में दे दे, ये आपके दान भी हो जाएगा और गौ माता दुखी भी नहीं होगी, गौ का बच्चा भी दुखी नहीं होगा, लोग भी दुखी नहीं होंगे, समाज कल्याण होगा। इसके लिए सबसे पहला हमारा कदम होगा पंचायत बनने के दस दिन के भीतर हम गांव को आवारा पशुओं से मुक्त करने की पूरी कोशिश नहीं करेंगे, मुक्त कर ही देंगे।
सही बात।
तो मेरा एक आपसे क्वेश्चन गुरु जी कि हमारे जो आपने कही कि इससे फसल को भी नुकसान होता है, फसल की तो बाउंड्री तार खींच दिए, वह फसल नुकसान ना है, ये है वह गौ वंश को जो तस्करी।
जी।
मेरे पास दो बच्चे हैं या तीन बच्चे हैं, अगर मैं अपने बच्चों की परवरिश करने कैपेसिटी रखता हूँ तो रखता हूँ, अपने बच्चे को नहीं निकाल सकता, तो वो भी हमारा शरीर का अंग, मतलब घर का मेंबर है एक तरीके से, जो गौवंश है उसे जब तक दूध होता है तो, तो रखते हैं, उसके बाद निकाल देते हैं। तो ये लोगों की सोच है।
देखो मास्टर जी, ये लोगों की सोच है, विचारधारा है, लेकिन फिर भी गौशाला बनी हुई है।
हाँ जी, हाँ जी, हम्म।
हमारी चौबीसी की भी गौशाला बनी हुई है और इधर मर्रौली में भी एक गौशाला हमने बनाई हुई है, मर्रौली गांव वालों ने। मैं आपको सिर्फ ये बता देना चाहता हूँ, फसलों का भी नुकसान है, हर किसी के पास तारबंदी की औकात नहीं है, तीन साल तार चलते हैं उसके बाद तार, लेकिन गौवंश का भी बहुत ज़्यादा नुकसान है।
तो इसमें एक क्वेश्चन ये आता है जी, हमारा गांव बामन पालों की प्रधानी, चौबीसी की प्रधानी और बहुत बड़ी संख्या में आबादी, लेकिन हमारे गांव में एक भी गौशाला नहीं है। तो इसके लिए मैं सरपंच से या आने वाले सरपंच से तो इसके बारे में अपनी अर्ज़ लगाना चाहता हूँ सबसे पहले कि हमारे गांव में गौशाला का प्रबंध हो होना चाहिए। हम पर्ची कटाते हैं कि शादी में ब्याह में हज़ार पाँच सौ जो पर्ची कटती है, गौशाला की पर्ची काटो, फलाने बार में गौशाला में जाएगी। क्या हम नहीं है गौशाला बनाने वाले?
ये कहना आपका बिल्कुल गलत है मास्टर जी।
बताइए।
गौशाला हमारी है, हमारी गौशाला होडल कृष्ण चौबीसी के नाम से, वो हमारी ही गौशाला है।
हाँ।
आप पे जितना भी बन पड़ रहा उसके लिए करो। अगर आपके पास गौ है, आप उसकी सेवा नहीं करना चाहते हैं तो उसी में पहुंचाओ। गांव में गौशाला का कोई विचार नहीं है। अगर हमारी गौशाला नहीं होती, देखो उधर चौहान पाल पर गौशाला नहीं थी, उन्होंने अपनी बनाई, सहरावत पर नहीं थी, उन्होंने अपनी बनाई। फिर हमारी तो दो गौशाला, मरौली में दूसरी बना ली, उनमें कितनी भी गाय पहुंचा और जितना भी धन दान के लिए बने। और मैं तो अपील करता हूं कि ज़्यादा से ज़्यादा दान गौशाला में पहुंचाया जाए। जो होडल गौशाला है वो हमारी ही गौशाला, ना कि किसी और की।
ठीक।
सही बात है, बहुत ही अच्छी बात और बहुत ही अच्छे विचार। अगला प्रश्न अजीत भाई आपसे ये है कि अगर दो पक्षों में झगड़ा हो जाता है और एक पक्ष आपके सगे संबंधियों का है और खोट भी उन्हीं का है जो आपके सगे संबंधी हैं, और दूसरा पक्ष कमज़ोर वर्ग से है, तो आप किसके फेवर में रहोगे, इसके विषय में थोड़ा सा बताएं।
देखो, जब भी गांव में झगड़ा होता है, दो पक्षों का ही होता है और उसमें एक की तो गलती रहती रहती है। और हमारे बुजुर्ग तो कहते आए कि एक हाथ से ताली ना बजे, तो उनको कहने को तात्पर्य है कि दोनों की ही गलती रहती है। लेकिन समाज में हम ऐसी कोशिश करेंगे कि दोनों पक्षों की सुलह कराई जाए, जिसकी गलती हो उसको गलती बताई जाए, चाहे वो बेशक मेरा अपना या मेरा भाई क्यों ना हो। मैं किसी का फेवर नहीं करूंगा। उसमें मुझे ये फेवर नहीं करना है कि ये अपने भाई है, ये अपने गांव का, वो पट्टी का है, ये अपने गांव का है, ये कमज़ोर वर्ग से है, ये भाई हाई स्टैंडर्ड से है, इसकी वोट ज़्यादा है। इस चीज़ की राजनीति हम नहीं करेंगे। पूरी पूरी कोशिश रहेगी कि थाने तहसील ना जाएं, जिसकी गलती है उसको गलती बताई जाएगी। और पंचों से भी मैं अनुरोध करता हूँ, गांव के जो कर्णधार हैं, गांव के बुजुर्ग हैं, गांव के पंच हैं, कि गलत से गलत कहो, गलत से गलत कहो, उसको गलती अपनी याद दिलाओ और उस पर गलती मनवाओ और गांव में ही निपटारा करो। थाने तहसील कब जाते हैं? जब गांव के पंचों से नहीं संभलती है, और नहीं थाने तहसील जाने का सवाल ही नहीं है। और रही बात फेवर की, ये फेवर वाली बात मुझे बहुत बुरी लगी। अब तक की जो राजनीति हुई है वो फेवर करते आए हैं। सरपंच है, एक का फेवर करेगा, नंबरदार है, दूसरे का फेवर करेगा। फेवर मत करो, गांव में सब भाई समान है। गलती भी किसी न किसी से होती है, झगड़ा जब होता है जब गलती होती है, लेकिन उसमें फेवर करना बहुत गलत बात है। फेवर अगर करोगे तो फिर तो वही राजनीति होगी जिसकी लोग बदनाम हुए पड़ेंगे। भाई राजनीति राजनीति मत करो, उनका समाधान करो, गलत से गलत कहो। और मैं हमेशा कोशिश करूंगा कि गलत से गलत कहने की, चाहे वो मेरा बिल्कुल भाई हो, चाचा ताऊ का लड़का हो, अपने कुनबा से हो, अपनी पट्टी से हो, या गांव के किसी भी परिवार से हो, कमज़ोर वर्ग से हो या हाई वर्ग से हो, इससे मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा।
लेकिन अ- अजीत भाई, ज़्यादातर देखा जाता है कि जो पंच सरपंच होते हैं, जो पंच होते हैं गांव के, वो अपने का फेवर करते हैं, चाहे वो गलत हो, चाहे कितना भी उसने गलत गलत हो, वो अपने का फेवर ज़्यादा करते हैं, सच्चाई की तरफ कम मुड़ते हैं।
तो उनके बारे में आप क्या कहना चाहोगे थोड़ा सा?
मैं सभी से हाथ जोड़कर अपील करना चाहूँगा कि जो गांव के कर्णधार हैं, गांव के पंच हैं, गांव में आजकल सरपंच ही पंच हैं और हमारे गांव में तो बामन पाल की सरदारी का भी पंच नियुक्त किया हुआ है बामन पालों ने, वो जेलदार साहब भी हमारे ही गांव से हैं।
क्योंकि ये बात तो
इसलिए हमारे गांव में अगर न्याय नहीं हो, ये बहुत बुरी बात है। हम चाहते हैं कि हमारे गांव में न्याय हो। अपने का फेवर मत करो, दूसरे का फेवर मत करो, सच्चाई का फेवर करो। गलत आदमी से गलत कहो तो न्याय हो जाएगा। अगर कोई दोषी भी है उसे भी भाई समझो, उसे समाज में बुलाओ, उसका दोष बताओ और दोष के लिए उसे दंडित भी करो, ताकि आने वाले जो लोग हैं वो फिर ये गलती ना करें। और जब फेवर करेंगे तो फिर ये गलती करेंगे। ये गांव के सभी बुजुर्गों को, सभी पंचों को सोचना और समझना होगा कि फेवर करना बहुत गलत बात है। अब भी प्रश्न यही आया आपका कि फेवर किसका करोगे। ये फेवर करना बंद करो, ये पूछना बंद करो फेवर किसका करोगे। फेवर मत करो, सच्चाई का फेवर करो। मेरी तो यही इच्छा है जी।
सही बात।
देखो जी, जब भी कोई लड़ाई झगड़ा होता है या कोई बात होता है, सबसे पहले जो सरपंच है या बड़े आदमी हैं गांव के, कहेंगे पहले रपट कर क्या पीछे देखेंगे काम है, या सब जब सुधारेंगे पहले तू रपट कर क्या, तो आधे इत के जाएंगे, आधे इत के जाएंगे, खिंचता नहीं बढ़ जाएगी बात में, और बात सूदो कर देंगे आगवा हबट्टा में फलाने को, अब के सारे रगड़ दो। तो यू मैंने बहुत गंदी राजनीति देखी है। सबसे पहले मेन मुद्दा यही है हमारे गांव का कि किसी थोड़ी बात हुई हो वह की बात को बतंगा बढ़ा दे जी। और मैंने आंखों देखा हाल बता रहा हूँ मैं, हमारे थोक में कई बार लड़ाई सी हुई हैं और गांव में भी हुई हैं और कई आपने पंचायत भी देखी हैं। जब तो कहते हैं कि सौंध गांव में न्याय बना और बोरा के रहा ना, यही मारा है जी। कई पंचायत आपने नई ताज़ा भी हुई हैं, पुरानी भी हैं, आप खुद देख सको। तो या में एक बार कोई काम हो अंदर तो हाथ साधे और बाहर तो चोट मारे, वो बात है रही है। तो मतलब ये कि जो कह देंगे हम तो वाक संग ना, पीछे तो बात दबो रिया में बलबा है ये बात।
मास्टर जी, लोगों ने राजनीति शब्द का अर्थ ही बदल दिया है।
हाँ जी, हम्म।
अभी लोगों को राजनीति का अर्थ ही नहीं पता सही मायने में।
हम्म।
आपने भी कही कि राजनीति शुरू कर दें।
हम्म।
अब मैं पिछली बार से सुन रहा हूँ, किसी भी पंचायत में पंचायत होगी, कोई होली गाएगा, कोई दिवाली गाएगा, सही पंचायत चलेगी नहीं।
हम्म। हम्म।
और फिर लोग कहेंगे कि राजनीति चल रही है, राजनीति चल रही है।
हम्म। हम्म।
ये थोड़ी राजनीति होती है। राजनीति करो तो अच्छाई के लिए करो।
दोनों पक्ष
ये हमारे गांव की विचारधारा है, ये बिल्कुल गलत है। जो सच्चाई के रास्ते पर नहीं चलने की विचारधारा है। मैं तो उनसे सिर्फ हाथ जोड़कर अपील करूंगा कि हे मेरे देश के कर्णधारों, इस ए मेरे गांव के कर्णधारों, इस गांव को डुबाओ मत। इस गांव में कुछ तरक्की जब होगी जब आप थाने तहसील के चक्कर नहीं काटोगे। गांव में निपटारा करो, सत्यता कहने की कोशिश करो और जो भी गांव के पंच हैं उन्हें बिल्कुल सच्चाई की राह पर चलना चाहिए और सच्चाई कहनी चाहिए।
गांव में जब दो पक्षों में झगड़ा हो जाता है, कोई बात होती है, तो दोनों पक्ष उसमें पंचायत में नहीं पहुंचते। मेन और मतलब ये है कि मेन बात यही है, मेन मुद्दा क्या देख भैया हम तो थाने थे जमानत है क्या आगे, या फिर हमने वो काम कर दियो, हमने आ रहे पंचायत में, तो उन पंचों की बात है दोनों पक्ष ही ना मान रहे, तो निपटारा तो जब होगा।
सही बात है,
जब मेरी और आपकी लड़ाई हैगी, ठीक है कि मैं पंचायत में पहुंचूंगा, आप ना पहुंच रहे, क्या फैसला है जाएगा? तो जब तक दूसरा पक्ष पंचायत में ना पहुंचेगा फैसला नहीं कर सके, हम भी क्या कोई ना कर सके। एक हाथ मैं पता होगी पहले तब पूछी जाएगी भाई झगड़ा तन करे ना करे, हम फैसला करें ना करें, पंचन की बात तो पीछे रखी जाएगी, पहले दोनों पक्ष ही ना पहुंच रहे।
सही बात है। तो सीधी सी बात निकल कर ये आती है साथियों कि पंच और सरपंच किस लिए चुनते हैं, जिससे कि वो लोगों का नेतृत्व कर पाएँ। और अगर आप लोग लोगों का, जनता का नेतृत्व ही नहीं कर पाते हैं तो छोड़ दीजिए सरपंची, पंचगिरी और किसी भी पद पर खड़ा होना, क्योंकि नेता को इसीलिए चुना जाता है कि वो जनता को एक सही राह पर ले जा पाएँ और सत्य का रास्ता चुन पाएँ और सत्य की हिमायत में रह सकें। तो अगर आप सत्य की हिमायत में नहीं रहते हैं, सही रास्ता नहीं चुनते हैं, तो फ़ायदा क्या है आपको जनता जो नेतृत्व करने के लिए चुने। तो यही यहाँ पे निकल कर आता है।
हाँ जी, और हमारा जो युवा वर्ग है वो गुरुजी नशा की तरफ ज़्यादा जा रहा है। शाम के तीन चार बजे कहेंगे कि भाई अगर फलानी चीज़ लिया, और ये इलेक्शन में अब इलेक्शन चलने वाला है तो दारू शराब बहुत ज़्यादा चल रही है। मैं सोच रहा हूँ कि शराब के जो ठेके भी बंद होने चाहिए, गांव के जो इर्द गिर्द नहीं होने चाहिए। तो इससे हमारी जो बहन बेटी दिन भर काम करती है बेचारी, शाम को फिर उन्हें गाली गलौच मिलती हैं, तो इससे वो बहुत ज़्यादा दुखी हैं और अब ज़्यादा दुखी रहेंगी। इनका क्या है कि ए, हाँ एक महीने का इनका जो बढ़िया खर्च चलेगा नशेबाज का।
एक दो महीना।
और हर किसी कैंडिडेट तो ये कहते हैं कि भैया इलेक्शन ठहर हुआ, मौसम बन रहा है, ले आ। तो इसके बारे में आप क्या कहना चाहते हैं?
देखो, मैं तो युवाओं से अपील करना चाहूँगा मास्टर जी कि युवा इस बात पर ध्यान दें कि शराब बहुत बुरी चीज़ है।
हम्म हम्म हम्म
इस शराब से जितना हो सके बचो, शराब मत पियो। और बहुत काम है, खेलने में रुचि रखो, पढ़ने में रुचि रखो, नौकरी करने में रुचि रखो, कमाने में रुचि रखो, अच्छा बनने की कोशिश करो, ना कि बुरा। शराब एक ऐसी चीज़ है जिसके पीने से आदमी पर बुरा होने का टैग लगता है। अगर शराब पीने वाले व्यक्ति सही बात भी कहता है तो उसकी बात को अनसुना कर दिया जाता है, क्योंकि उसने शराब पी रखी है। तो क्यों ना ऐसी चीज़ से दूर रहा जाए। इसलिए हम अपनी पंचायत के दौरान भी कोशिश करेंगे और कोशिश करेंगे कि गांव में शराब की बिक्री ना हो। इसके लिए हम ठेके जो सरकार द्वारा छोड़े जाते हैं उन ठेकों को कम से कम गांव से, आबादी से डेढ़ या दो किलोमीटर दूर कम से कम कर देंगे। और पीने की बात, पीने की बात सबको समझना होगा, युवाओं को ध्यान देना होगा, सभी वर्ग को ध्यान देना होगा कि शराब पीने से जो जो नुकसान है उससे हम सब विदित हैं।
और हमको खुद एक पहल करनी होगी कि इसमें खर्चा ना किया जाए। रही बात सरपंची के इलेक्शन में खर्चा करने की, तो खर्चा जो करेगा वो कभी गांव का भला नहीं करेगा। मैं ये स्पष्ट कर देना चाहता हूँ कि जो पहले ही दस लाख या पंद्रह लाख इलेक्शन में लगा के चलेगो, मास्टर जी उस क्यों लगा के चलेगो? क्योंकि उसे कमाना होगा। फिर जब वो कमाएगा तब गांव कहेगा खा गया गांव को, खा गया। क्यों नहीं खाएगा भाई, उसने पंद्रह लाख लगवाया, तुमने दारू पिया उसकी, ठीक है।
दस गुना निकालेगा कम से
उसके बाद उसे इंतजाम करना है जो खर्चा हुआ है उसका, अगले इलेक्शन में जो खर्चा होगा उसका भी इंतजाम करना है। और मास्टर जी उसके बाद भी उसे फिर अगली पीढ़ी के लिए भी इंतजाम करना है, क्योंकि उसे पता है कि ये जब भी इलेक्शन लड़ेंगे तो फिर यही दारू। लेकिन हमारी जो सोच है वो बिल्कुल उनसे भिन्न है। हम एक रुपये का भी खर्चा नहीं करेंगे, किसी को शराब नहीं पिलाएंगे, क्योंकि हम कमाने के लिए नहीं, गांव के विकास के लिए कोशिश करेंगे। तो हम क्यों खर्चा करें? हम बिल्कुल भी खर्चा नहीं करेंगे। और हम तो सभी से अपील करेंगे कि भाई सरपंचों से खर्चा मत करवाओ, ताकि जो भी सरपंच बने वो गांव का कुछ विकास कर सके। और अगर उनसे खर्चा करवाओगे तो फिर वो विकास की कहाँ सोचेगा। मैं दावे के साथ कह सकता हूँ कि जो सरपंची में खर्चा लगाएगा, कोई भी सरपंच खर्च, सरपंची में खर्चा लगा के सरपंच बना तो वो गांव का विकास नहीं, अपना अपने बच्चों का विकास सोचेगा। ये हकीकत है मास्टर।
तो आपने सुना होगा कि अमेरिका, अमेरिका में जो राष्ट्रपति बनता है, राष्ट्रपति और जो अमेरिका का वो वर्ल्ड का जो समझो नंबर वन आदमी होता है, वो भी राष्ट्रपति पद को त्यागने के बाद एक बर्फ़ की फैक्ट्री में काम करता है। तो हमारे गांव को ब्लॉक मेंबर या सरपंच अगर कोई भी नौकरी कर जाए तो मैं गारंटी दे रहा हूँ, और हमारे गांव का पूरे हरियाणा पंचायत को और बाकी पीढ़ी भी ना करें, बोले सरपंच है कि क्या काम करेगा, नौकरी करेगा। तो इसमें सोच हम खुद जिम्मेदार हैं, आप समझ सको। अब भाई साहब ने बताई है कि जो खर्चा करेगा तो उन्हें समझ लो खाने के, अपनी झोरियाँ भरने के, कि बहुत से ने मोते कही बोले सरपंची में कछ ना है। मैंने कहा सरपंची में कछ ना है, मैंने सरपंची में बहुत कुछ है। जो आदमी जहाँ पे मतलब ये कुछ ना है, बाकी इतनी बड़ी बिल्डिंग बन रही है, जहाँ पे कुछ ना है, बाकी मतलब इतने बड़े बड़े कारखाने और वे चल रहे हैं, सरपंची में कुछ ना है। मैंने सरपंची में तो आदमी जो समझ ले कमा ना रहे हो, सरपंची में तो है रुपया। तो यूँ हमें सोच बदलनी होगी, हमें लोगों को बिल्कुल नहीं खाना चाहिए। क्यों? जो सरपंच खर्च करेगा वो कई गुना क्या बहुत ज़्यादा निकालेगा और कह दे ना लगा रहा हूँ, और उसका काम भी नहीं करता है जी।
क्योंकि उन्होंने खर्चा किया है तो खर्चा को तो निकालेंगे, ये तो स्पष्ट है, उसको तो निकालेंगे, उससे कह भी क्या सकते हो।
जैसे हाँ हाँ खर्चा किया, हाँ बोतल दिया बल हाँ
सही बात। रुको रुको एक मिनट।
हाँ जी।
तो सही बात है कि खर्चा नहीं करना चाहिए। खर्चा करोगे अगर सरपंच दस लाख रुपए लगाएगा तो दस गुना उसमें से निकालेगा भी।
और आपकी आने वाली पीढ़ियां भी आपको गाली देंगी कि कैसा पंच सरपंच चुन के दिया था जो समाज का सत्यानाश करवा लिया। तो आप ऐसे पंच सरपंच को चुनिए जो पैसा खर्च ना करे, जिससे कि उससे आप कहने लायक भी रहोगे। अगर पैसा खर्च नहीं करेगा तो आप काम के कहने लायक भी रहोगे। अगर कोई पैसा खर्च करता है तो आप उससे कह भी नहीं सकते, क्योंकि वो कह देगा कि वो सोचेगा अपने मन में कि मैंने तो वोट पैसों से खरीदी है, मैं काम किसका क्यों करूँगा। तो यही बात है कि खर्चा ना करवाया जाए, बिना खर्चे के इलेक्शन लड़ा जाए।
ताऊ आ जाऊँ जगह पे। हाँ जी, तो एक क्वेश्चन और गुरु जी कि आजकल शादी ब्याह चले हुए थे कुछ दिन पहले, बंद अब बंद हो गए।
हाँ जी।
तो एक तो होता है कि सरकारी आदमी तो जिसकी लाख पचास हज़ार महीना में आ रही है उस पर कोई फर्क नहीं पड़ता, और एक होता है कि पाँच दस हज़ार रुपये कमाने वाला।
जी,
जल्दी जल्दी पूछो जी।
तो दहेज प्रथा एक कुप्रथा बन चुकी है कि फलाने ने इतना दियो है तो मैं यहाँ से बढ़ के दूँ, और शादी में पच्चीस तीस लाख खर्च हो जाते हैं, और जो बड़े आदमी उनके पता ही ना है। तो इसके बारे में गरीब आदमी सोचता हो कि मैं ब्याह वाला कैसे करूं, तो इसके बारे में आप क्या संदेश देना चाहेंगे जन- जनता?
इसमें मास्टर जी व्यक्ति विशेष कुछ नहीं कर सकता है। एक व्यक्ति इसमें कुछ करना चाहे तो भी कुछ नहीं कर सकता है। इस मामले में आपके और हमारे जन्म से पहले से पंचायतें होती आई हैं। कई बार पंचायत हमने भी सुनी है कि भाई पंचायत हुई, हमारे आगे भी दो बार पंचायत हुई है, लेकिन दहेज प्रथा चला किसने रखी है? उन्हीं लोगों ने चला रखी है जो पंचायत करते हैं और पंचायत के बाद उसका पालन नहीं करते हैं, वो आकर के दहेज देते भी हैं और लेते भी हैं। और आज लोगों की धारणा बन चुकी है कि जब लड़की की शादी होती है तब दहेज बंद होना चाहिए, लेकिन उसी व्यक्ति की अगर लड़के की शादी होती है तो भाई मेरा लड़का तो अभी अभी फौज में लगा है, उसके लिए तो भाई गाड़ी चाहिए, हमारी तो बेइज्जती हो जाएगी अगर गाड़ी नहीं मिली तो।
गाड़ी चाहिए।
हमारे भाई के लड़के को गाड़ी मिली है, उस पर भी ज़मीन हमारे बराबर है।
हम्म।
फलाने के लड़के को भाई गाड़ी मिल गई, उसमें कोई क्वालिटी नहीं थी, हमारे बच्चे में क्वालिटी है। ये लोगों की जो सोच है, इसे बदलने के लिए सबको आगे आना पड़ेगा। इसमें व्यक्ति विशेष कुछ भी नहीं कर सकता है। उन लोगों को खुद सोचना होगा कि आप कहाँ चल रहे हो, आप क्या कर रहे हो। अगर सभी लोगों की सोच बदलेगी तो ही इसमें कुछ कहा जा सकता है, लेकिन व्यक्ति विशेष या आप एक सरपंच के तौर पर पूछ रहे हो, इसमें सरपंच और कोई भी व्यक्ति विशेष कुछ नहीं कह सकता है।
तो बुजुर्ग जो होते हैं पहले चौपालों में बैठते थे जी, आजकल घर में दब के रहते, नहीं कोई बैठक रही, नहीं कोई चौपाल रही, खंडर हो चुकी हैं वो भी।
जी।
तो बुजुर्गों के बारे में मेरा मेन क्वेश्चन है आपसे, तो इसके बारे में आपकी क्या राय है?
मैं आपको स्पष्ट कर देना चाहता हूँ कि बुजुर्ग घर में बैठे हैं मजबूरी में।
हम्म।
गांव में चौपाल तो हैं, लेकिन चौपालों पर कोई व्यवस्था नहीं है सर।
हम्म। हम्म।
ना ही वहाँ बिजली की व्यवस्था है, ना ही वहाँ पंखा की व्यवस्था है, ना ही वहाँ पानी की व्यवस्था है।
हम्म।
चौपाल बिल्कुल खंडर अवस्था में जा चुकी है हमारे गांव की। बुजुर्ग जाएं भी तो कहाँ जाएं, कहाँ बैठकर बातें करें। इसलिए सब ने अपनी फर्शी अपने कमरा में रखी हुई है और अपनी फर्शी पर बैठकर अकेले हुक्का पी रहे हैं। इससे ना तो समाज में कोई बातचीत हो रही है, ना सामाजिक मुद्दों के ऊपर कोई दो लोग, चार लोग, छह लोग आपस में चर्चा कर रहे हैं।
हाँ जी।
ये मुख्य कारण है चौपालों की देखरेख ना होने की वजह से लोग घरों में बैठे हैं। अगर हमारी पंचायत आएगी तो स-, हम इस बात को पूरा करेंगे कि पंचायत का, पंचायत की तरफ से हर चौपाल का निर्माण किया जाए, उसमें जो भी कमियां हैं उनको पूरा किया जाए और पंचायत को एक मॉडर्न रूप देंगे ताकि लोग वहाँ बैठ भी सकें। अभी तो पंचायत में चारपाई भी नहीं है, किसी किसी चौपाल में वहाँ पड़ी हुई है अपनी पर्सनल, चौपालों के पास चारपाई नहीं है। हम कोशिश करेंगे गांव की प्रत्येक चौपाल पर चारपाई, पानी, बिजली और पंखा, हवा और दस आदमी बैठने के लिए व्यवस्था कराएंगे। ये हम अपनी जिम्मेदारी लेकर के पंचायत की तरफ से करवाएंगे ताकि बड़े बुजुर्ग और दस लोग पंचायत में बैठ सकें, चौपालों पर बैठ सकें और अच्छे बुरे के बारे में चर्चा कर सकें।
धन्यवाद।
बहुत ही अच्छी बात है। तो साथियों, अब है हमारे साथ अजीत भाई के पिताजी श्री इंदर जी, जो कि मानापट्टी से हैं और एटम सरपंच के घर के पास घर है, यानी कि सीधी सी बात है हमारे ताऊ जी हैं, ताऊ श्री हैं। तो उनसे भी एक क्वेश्चन करेंगे, प्रश्न करेंगे। ताऊ जी, आपके क्या विचार हैं अजीत भाई के लिए? क्या अजीत भाई समाज सेवा कर पाएंगे और आपका कितना सपोर्ट है अजीत भाई को?
हमारा पूरा पूरा सपोर्ट है, पूरी पूरी। और अजीत लड़का हमारा ऐसा नेक लड़का है, तेरह साल से वो सेवा डॉक्टरी की करते आ रहे हैं और इसमें भी वो पूरी पूरी सेवा करेंगे और हमारी पूरी सपोर्ट है। जो वादे करे हैं वो पूरे वादे करे जाएंगे, उसमें कोई भी झूठ नहीं बोलो जाएगा।
अच्छा जी, यानी कि अपने कार्यों पर खरा उतरेंगे अजीत भाई, ये आपको पूरा विश्वास है उनके ऊपर?
हाँ, हमको पूरा विश्वास है, अपने कार्यों पर पूरा उतरेगा।
अच्छा जी, बहुत ही अच्छी बात है। और हमारे साथ थे ताऊ इंदर जी, जिन्होंने अजीत के बारे में कुछ बताया। और भी कुछ बताना चाहोगे गांव वालों को अजीत भाई के बारे में?
हम तो ये बताना चाहते हैं गांव वालों को कि हमारा लड़का ईमानदार है, पढ़ा लिखा है, जुझारू है और पूरे काम जितने भी वादे करेगा उनको सबको पूरा करेगा और हम पूरे करवाएंगे, एक भी बात वैसे नहीं जाने देंगे।
तो आप गारंटी लेते हो इस बात की?
हाँ, हम इस बात की गारंटी लेते हैं, बस्ती के सामने जो भी वादे करे जाएंगे वो सब पूरे करे जाएंगे।
कल को ऐसा भी हो सकता है ताऊ जी, अगर अजीत भाई नहीं बन पाते हैं, नहीं जीत पाते हैं, तो इस हार का श्रेय आप किसको दोगे? इसके बारे में थोड़ा सा आप बताएं।
ये तो हार को सिरो किसको दें किसको ना दें, इस बात की तो बाद में बात है। हार की कारण कोई भी हो सकता है और उसका सिरा ही क्या है, ये अपने उसकी बात है, एक भाग्य की बात है।
सही बात है।
हाँ,
यानी कि हार जीत तो होती है, दो ही पक्ष होते हैं, हार जीत के बगैर तो कोई काम चल ही नहीं सकता।
ये हार जीत होती है दोनों पर।
तो साथियों, यहाँ पे ताऊजी थे अजीत भाई के पिताजी, जिनका कहना है कि इनकी तरफ से पूरा सहयोग है अजीत भाई को, और आप एक बार अजीत भाई को मौका दें समाज सेवा करने का, और अगर अजीत भाई अपने कहे गए बातों से मुकरते हैं तो उनको पूरा करवाने का पूरा जिम्मा ताऊश्री के ऊपर है, यानी कि ताऊ इंदर जी के ऊपर है। तो ये पूरा प्रयास करेंगे कि अजीत भाई अच्छी तरह से समाज की सेवा कर पाएँ और अपना भी ये सहयोग करेंगे इस काम में। तो अब आते हैं अजीत भाई के साथ। अजीत भाई, अगला प्रश्न है आपसे, अगर आप बन जाते हैं यानी कि सरपंची का इलेक्शन जीत जाते हैं तो आप क्या-क्या कार्य करोगे, उसके विषय में थोड़ा सा जनता को बताएं।
देखिए जी, हमारी योजना है, अगर गांव हमें मौका देता है, गांव बस्ती मौका प्रदान करती है, तो उसके लिए सबसे पहले हमारी योजना गांव में स्वागत बोर्ड बनवाने की। अभी हम किसी भी गांव में जाते हैं, हर गांव में अपना स्वागत बोर्ड है, लेकिन हमारे गांव के पास अभी अपना स्वागत बोर्ड भी नहीं है।
हम्म,
ब्रिज परिक्रमा चली, हमने देखी, गांव के अंदर आने के बाद कुछ लोग हमसे पूछ रहे हैं कौन सा गांव है ये, क्यों? क्योंकि स्वागत बोर्ड नहीं है गांव के पास।
सही बात,
इसलिए सबसे पहले हम स्वागत बोर्ड, गांव में सात रास्ते आ रहे हैं इधर उधर से, उन सातों रास्तों पर गांव का स्वागत बोर्ड बनवाएंगे।
सही बात है,
गौवंश का समाधान करेंगे, जो गौवंश खुले में मैं पहले बता चुका हूँ, गौवंश को हम गौशाला पहुँचाएंगे, ये इसकी भी हम जिम्मेदारी लेते हैं। साफ सफाई का पूरा ध्यान रखा जाएगा। आपको मैं बता दूं, रास्ते तो बन जाते हैं, नालियाँ बन जाती हैं, लेकिन नालियाँ अटी पड़ी रहती हैं, मच्छर पैदा होते हैं। उसमें हम साफ सफाई की व्यवस्था को ढंग से सुचारू रूप से जारी रखेंगे। पंचायत के पास सफाई कर्मी होते हैं, पंचायत को पावर होती है कि सफाई कर्मी और लगा करके गांव की सफाई की जाए, पानी का निकास किया जाए ताकि गांव में गंदगी ना हो।
सही बात,
हम कभी भी बाहर जाने के लिए बस का इंतज़ार करते हैं। दो जगह इंतज़ार होता है हमारे गांव में, दो अड्डे बना रखे हैं कहने को तो बस स्टैंड, कमेटी वाला और आसिया वाला अड्डा, लेकिन वहाँ सर छुपाने की भी जगह नहीं है, ना ही धूप से, अगर बरसात आ जाए ना ही बरसात से। तो उसके लिए हम एक बस स्टैंड का निर्माण करवाएंगे जिसमें आदमी बैठ करके इंतज़ार कर सके, बस स्टॉप पर आकर बस रुके, उनको पता होगा कि बस स्टैंड में लोग बैठे हैं, बस वहाँ कर, वहाँ से लेकर जाएगी।
सही बात है,
एक बच्चों को दौड़ने के लिए अभी हम कभी भी निकल के देखते हैं, सुबह शाम दोनों टाइम बच्चे सड़क पे ही रेस करते हैं। रेस करना बहुत ज़रूरी है बच्चों के लिए, आर्मी के लिए भी और शरीर के स्वास्थ्य के लिए भी, पुलिस के लिए भी।
सही बात,
लेकिन रेस करने के लिए उनके पास पर्याप्त संसाधन नहीं है, उनके पास ट्रैक नहीं है, इसलिए हम पंचायत की तरफ से रेसिंग ट्रैक बनवाने का प्रयास करेंगे और बनवा के ही रहेंगे। शमशान घाटों का सौंदर्यकरण करवाएंगे जी। शमशान घाट हमारे गांव की स्थिति ठीक नहीं है।
चार दीवारी तो हो चुकी है, लेकिन जो भी काम बकाया है उसमें अच्छे छायादार पेड़ लगवाएंगे, फूल पौधे लगवाएंगे और पानी की व्यवस्था शमशान घाट के अंदर ही करवाएंगे। सौंदर्यकरण शमशान घाट का भी होगा। फिरकी लगभग पक्की है हमारे गांव की सारी फिरकी, जहां भी कोई कमी है उस फिरकी को भी हम पूरा करेंगे और फिरकी के चारों दोनों तरफ नाली बनवा के और पानी का निकाल करेंगे ताकि कोई भी फिरकी में पानी ना भरे और छायादार पेड़ लगाएंगे, बड़े पत्तों के पेड़ जिनसे छाया हो सके और फिरकी में आने जाने वाले छाया में रह सकें, कहीं बैठने वाले छाया में रह सकें, इसलिए छायादार छायादार पेड़ हम लगवाएंगे ज़रूर। एक स्टेडियम, स्टेडियम निर्माण एक बहुत बड़ी बात होती है, स्टेडियम का निर्माण कराना। पंचायत हम भरपूर कोशिश करेंगे कि बच्चों खेलने के लिए स्टेडियम बनाया जाए। जब तक स्टेडियम नहीं मिल पाता है तब तक हम एक खेल परिसर बनाएंगे। खेल परिसर में बच्चों को खेलने के लिए सारे मैदान उपलब्ध करवाएंगे, बच्चों खेलने की किट्स उपलब्ध करवाएंगे और बच्चों के खेलने के लिए पूरा इंतजाम खेल परिसर में हम करवाएंगे अपनी तरफ से कि भाई खेल परिसर में बच्चे खेल सकें और पूरी अपनी कोशिश करेंगे स्टेडियम ला सकें गांव में।
सही बात,
स्टेडियम आने के बाद तो फिर खेल के लिए कोई कमी नहीं रहेगी गांव में। एक लाइब्रेरी हम ज़रूर बनाएंगे। लाइब्रेरी है भी हमारे गांव में जोकरा मंदिर पर, छोटी लाइब्रेरी है, उसको बड़ा रूप देंगे, उसमें एक बड़ा हॉल बनवाएंगे और उसमें बढ़िया हवादार पंखे लगवा के और उसमें बहुत सारी किताब मंगवाएंगे, लाइब्रेरी को बड़ा रूप मिल सके और गांव के जो लोग हैं, पढ़े लिखे रिटायरमेंट लोग हैं, बुजुर्ग हैं, कुछ हमारे धर्म ग्रंथों के बारे में युवा बच्चे भी लाइब्रेरी में जाकर कुछ जान सकें। हमारे युवा बच्चों को अभी हमारे धर्म ग्रंथों के बारे में यही नहीं पता कि हमारी उत्पत्ति कहाँ से है, इसलिए हम लाइब्रेरी का निर्माण करवाएंगे और लाइब्रेरी में बढ़िया धार्मिक पुस्तकें मंगवाएंगे, ज्ञान की पुस्तकें मंगवाएंगे, सभी प्रकार की पुस्तकें लाइब्रेरी में उपलब्ध करवाएंगे हम।
बहुत अच्छी बात।
हमारी ये कोशिश और रहेगी कि सारी मेन जगहों पर सीसीटीवी कैमरे लगा दिए जाएं। कम से कम गांव में घुसने और निकलने के रास्तों पर तो सबसे पहले सीसीटीवी कैमरे लगाए जाएं ताकि पता चले कि गांव में कौन घुस रहा है, कौन गांव में से निकल रहा है, हम देख सकें। गांव में कई बार चर्चा सुनते हैं कि भाई चोरी हो गई, गांव में चोरी हो गई, लालदास मंदिर पर ट्रैक्टर भी चला गया। अगर सीसीटीवी कैमरा किसी भी रास्ते पर होता तो वो ट्रैक्टर ले जाने वाला उस कैमरे में दिखाई देता, स्पष्ट हो पाता कि कौन ट्रैक्टर लेके गया। इसलिए हम सीसीटीवी कैमरा लगवाने की भी कोशिश करेंगे। लाइट की व्यवस्था हम जरूर करवाएंगे हमारी गलियों में।
और दूसरी दूसरी बात अजीत भाई, सीसीटीवी कैमरे से ये भी पता लग जाता है कि दो औरतों की अगर लड़ाई होती है तो किसका खोट है, इसलिए भी लगवाओगे।
<laughs> चलो बात तो ये भी ठीक है आपकी, वो भी देख लेंगे, लेकिन हम लाइट की व्यवस्था जरूर करवाएंगे रात के समय में निकलने में, या जो असामाजिक गतिविधि होती है उनको पूरा करने में सहयोग मिलता है अंधेरा होने के कारण। हम सौर ऊर्जा की लाइट लगवाएंगे गांव में ताकि वो रात को जुड़ सकें और गांव में जब उजाला रहेगा तो हर किसी की हिम्मत नहीं होगी किसी भी असामाजिक गतिविधि को अंजाम देने की।
हम चौपालों की देखरेख करेंगे। हमने पहले भी बताया था कि चौपालों की देखरेख, चौपाल खंडर हुई पड़ी हैं, चौपालों में कोई भी संसाधन नहीं है, चौपालों में चारपाई भी नहीं है, चौपालों में पंखा नहीं है, बिजली नहीं है, चौपाल खंडर अवस्था में उन चौपालों का निर्माण हम करवाएंगे, बढ़िया चौपाल बनवाएंगे पंचायत की तरफ से, और ताकि बड़े बुजुर्ग हमारे उन चौपालों पर बैठ सकें और समाज हित में चर्चा कर सकें। हम एक अखाड़े का निर्माण भी करवाएंगे, जैसे खेल परिसर, उसलिए कबड्डी की टीम भी है हमारे गांव पे और कबड्डी के शौकीन भी हैं और पहले से ही हमारे गांव में पहलवान रहते आए हैं। नए बच्चों को भी कोशिश रहेगी कि कोई ना कोई बच्चा निकाला जाए पहलवानी के लिए, उसके लिए अखाड़ा नहीं है, बच्चे खेतों में जुताई करके उसमें खेलते हैं, इसलिए हम एक अखाड़े का भी निर्माण करवाएंगे। पार्क निर्माण करवाएंगे ज़रूर। पार्क निर्माण बहुत गांवों में हम देख रहे हैं कि कई कई पार्क बना दिए हैं, बच्चे खेलते हैं पार्कों में जाकर, बुजुर्ग सैर करने जाते हैं, वहाँ पे अच्छी हवा होती है। शहरों में तो भी प्रदूषण होता है, लेकिन गांव के अंदर अगर पार्क होगा तो उसमें प्रदूषण नहीं होगा, स्वच्छ हवा होगी और घूमने के लिए पार्क एक अच्छी जगह है, सड़क से बेटर है, इसलिए हम पार्कों का निर्माण जरूर करवाएंगे। दो या तीन नहीं तो एक पार्क तो हम गांव में ज़रूर बनाएंगे। एक हॉस्पिटल के बारे में हम महत्वपूर्ण कदम उठाएंगे जी। अच्छा स्वास्थ्य ही आदमी के लिए सब कुछ होता है और जब हमारे गांव में हॉस्पिटल है तो क्यों धक्के खाने पड़े हमारे गांव के व्यक्तियों को बाहर प्राइवेट हॉस्पिटल में जाने के लिए या बाहर के सरकारी हॉस्पिटल में जाने के लिए। इसमें जो स्टाफ की कमी है, मेडिकल इक्विपमेंट, जो भी टेस्टिंग मशीन की कमी है, जो भी दवाइयों की कमी है, हम विशेष ध्यान इसकी तरफ देंगे कि हमारे हॉस्पिटल को सुचारू रूप से जारी रखा जाए और गांव के किसी भी व्यक्ति को बाहर नहीं जाना पड़े। हम जोहड़ों की साफ सफाई भी करवाएंगे जी। जोहड़ जो गंदगी से अटे पड़े हैं, उनमें खुदाई भी नहीं हुई है और गांव का गंदा पानी उसमें जा जा के उनमें ना तो भैंस पानी पीने जा रही हैं, ना उसमें कोई भी काम हो रहा है। हम उनकी साफ सफाई, उनका सौंदर्यकरण करवाएंगे, पक्के घाट बनवाएंगे ताकि दुधारू पशु भी उसमें जा सकें, पानी पी सकें, दूध अच्छा दें, बीमारी दूर रहें और उसमें साफ पानी लाने की व्यवस्था भी हम कहीं ना कहीं से करेंगे और जोहड़ों की साफ सफाई भी हमारा मुख्य उद्देश्य होगा। स्कूलों की देखरेख भी हम अपने ढंग से करेंगे। स्कूलों में अगर कहीं स्टाफ की कमी होगी तो प्रशासन से मिलेंगे, स्कूलों के कार्य कराएंगे। स्कूलों में कोई भी कमी होगी उसको पूरा पंचायत की तरफ से किया जाएगा। जो असहाय निर्बल बच्चे हैं, निर्धन बच्चे हैं, उनको सहायता दी जाएगी कि वो पढ़ाई पूरी कर सकें, जा सकें कहीं भी अपनी पढ़ाई करने के लिए। साइकिल व्यवस्था, उनकी ड्रेस की व्यवस्था, उनके जूतों की व्यवस्था, किसी भी चीज़ की अगर उन्हें कोई कमी होगी तो हम उन्हें पूरा करवाने की भरपूर प्रयासरत रहेंगे और किसी भी असहाय बच्चे को धन की कमी होने की वजह से बिना पढ़ाई के नहीं रहने दिया जाएगा। और बिजली पानी पर भी, गांव की बिजली पानी पर भी ध्यान दिया जाएगा।
पानी जो कि गांव में कभी भी पूर्ति होती नहीं है, जैसे ही गर्मियाँ शुरू होती हैं तो पानी बहुत कम पड़ जाता है, पता पड़ता है लाइन फूटी हुई है। उस लाइन को हम बड़े ध्यान से देख के रखेंगे। करमन से जो लाइन आ रही है उसका हम 24 घंटे निगरानी रखेंगे कि कहीं भी पानी पीछे कट ना लगाया जाए और हमारे गांव को पूरा पानी दिया जाए। अगर कम पड़ी तो हम प्रशासन की मदद से दूसरी लाइन लाने का काम करेंगे, चाहे वो जमुना जी हसनपुर से लाना पड़े या और कहीं से लाना पड़े, हम दूसरी लाइन भी लाएंगे, लेकिन हर घर तक पीने का पानी पहुंचाने की जिम्मेदारी पंचायत की तरफ से लेंगे। और बिजली, ठंड में तो काम चला हुआ है, बिजली की ज़रूरत भी नहीं है, फिर इन्वर्टर हैं लाइट लूट के लिए, लेकिन गर्मी आते आते बिजली की कैपेसिटी इतनी कम हो जाती है, आती ही कम है और उसमें भी बिल्कुल डिम बिजली आती है। उसके लिए हम बिल्कुल प्रशासन से मदद लेंगे, बिजली विभाग से मिलेंगे और अब की बार गर्मी में बिजली की कमी नहीं आने दी जाएगी। ये मैं आपको भरोसा दिलाना चाहता हूँ। गांव बस्ती के सामने हाथ जोड़कर मैं कहना चाहता हूँ कि मेरी बस्ती, मैं गांव की हर प्रकार से देखभाल करूंगा। एक बार मुझे मौका दे के देखो, आपकी उम्मीदों पर खरा उतरूंगा, ये मैं आपसे विश्वास के साथ कहता हूँ। धन्यवाद।
बहुत ही अच्छी बात और बहुत ही अच्छे वादे किए हैं अजीत भाई ने। तो अंत में आप अपनी प्यारी जनता को कोई संदेश देना चाहोगे अजीत भाई?
मेरी गांव की प्यारी जनता, मेरे माता पिता तुल्य बुजुर्ग, नौजवान साथी, सभी से मेरी अपील है कि आपसी भाईचारा बना कर रखें, मिलजुल कर रहें। और युवा साथियों से मेरी खासकर अपील है कि वो नशा की तरफ ध्यान ना दें। अजीत मास्टर जी ने प्रश्न उठाया था कि युवा साथी तीन बजते ही नशा की तरफ ध्यान देते हैं। नशा की तरफ ध्यान मत दो, पढ़ाई की तरफ ध्यान दो, खेल कूद की तरफ ध्यान दो, गांव के विकास की तरफ ध्यान दो, कोई भी बढ़िया गतिविधि गांव के लिए हो उसकी तरफ ध्यान दो, ना कि नशा की तरफ ध्यान दो। बड़े बुजुर्गों से, पंचों से और गांव के कर्णधारों से मेरी अपील है कि गलत को गलत कहो, बुरे को बुरा कहो, अच्छे को अच्छा कहो, बढ़िया बढ़िया फैसले लो, गांव के हित में रहो और गांव में भलाई बुराई से बचो। गांव के मामले थाने तहसील तक ना जाएं, इसके लिए भरसक प्रयास करो। और सभी लोगों से मेरी एक अपील है कि इलेक्शन के चक्कर में आपसी भाईचारे को ना बिगाड़ें, किसी प्रकार का द्वेष भाव मन में ना रखें। जो अच्छा लगे उस कैंडिडेट को वोट दें, जहां आपको विश्वास हो कि यहां से काम होगा उस कैंडिडेट को चुनें। और मैं तो अंत में यही बात कहना चाहता हूं कि मेरी यही हाथ जोड़कर अपील है लोगों से कि मैं आपके किए हुए वादों पर खरा उतरूंगा। और आज जो मैंने वायदे किए हैं ये रिकॉर्ड कर लेना। अगर मुझे पंचायत का मौका देती है गांव बस्ती तो मैं इन सारे मौक़ों को भुनाने में कसर नहीं छोड़ूंगा और सारे वादों पर खरा उतरने की पूरी कोशिश करूंगा। और आप कान पकड़ सकते हो मेरा अगर एक भी वायदा मैं मिस करता हूं तो।
बहुत ही अच्छी बात, बहुत ही अच्छी बात अजीत भाई।
धन्यवाद।
तो साथियों, ये वही बात हुई कि बादलों को जिद है अगर बिजलियां गिराने की, बादलों को जिद है अगर बिजलियां गिराने की, तो हमें भी जिद है वहीं पर आसियां बनाने की। तो साथियों, मैं यही उम्मीद करता हूं आपसे कि अजीत भाई को सपोर्ट करें और इनको अपना कीमती वोट देकर विजयी बनाएं और अपना नेतृत्व करने के लिए इनको चुनें। और हमें उम्मीद है कि ये अपना काम अच्छी तरह से करेंगे। तो हम बड़े बड़े शहर बसाकर सुकून के लिए गांव ढूंढते हैं, बड़े अजीब हैं हम लोग, हाथ में कुल्हाड़ी लिए छाँव ढूंढते हैं। तो साथियों, इस कहावत का मतलब यही है कि हम अगर गलत कैंडिडेट चुन लेंगे तो हम गलत कैंडिडेट चुन लेंगे तो विकास कहाँ से पाएंगे। इसलिए हमारा कर्तव्य यही होता है कि कैंडिडेट सही चुनें और अपने गांव का विकास करें, अपने समाज का विकास करें। तो ये प्रोग्राम था आज का, मुझे उम्मीद है आपको यह पसंद आया होगा। और नेक्स्ट वीडियो पंचों का इंटरव्यू हम फिर से लेकर आएंगे आपके समक्ष किसी नए पंच और सरपंच के साथ। और तब तक आप अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए। जय हिंद, जय भारत, जय श्री लालदास बाबा की।